नमस्कार मित्रों, आप सबका स्वागत है chitwan live learning पर। मैं अलका सिंह आज आपको पढ़ाने जा रही हूँ आदिमानव के विभिन्न प्रकार के बारे में। आज हम चर्चा करेंगे कि आदिमानव पहले कैसा होता था और कितने उसके प्रकार हैं। तो आप जैसे देख रहे हैं कि आदिमानव पहले एक बंदर के समान हुआ करता था, जिसकी जो बैक है वो बिल्कुल टेढ़ी होती है। जैसे बंदर की बैक होती है वो बिल्कुल बैक टेढ़ी थी और धीरे धीरे उसकी बैक जो है वो सीधी होती चली गई और उसकी हाइट भी होती चली गई, जिससे आज का मानव निर्माण हुआ। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं आदिमानव के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आदिमानव के विभिन्न प्रकार। आदिमानव के विभिन्न प्रकारों में आज हम पढ़ने वाले हैं जावा मानव, पिकिंग मानव, heidelberg Manav, पिल्टडाउन मानव, निएंडरथल मानव, देन उसके बाद रेडोशिया मानव, क्रोमेग्नॉन मानव और होमो सेपियंस मानव। इन सभी आठों मानव के बारे में हम आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे। एक बार और देख लेते हैं, क्योंकि कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि आदिमानव के कितने प्रकार हैं। तो सबसे पहले जावा मानव, पिकिंग मानव, heidelberg Manav, पिल्टडाउन मानव, निएंडरथल मानव, रेडोशिया मानव, क्रोमेग्नॉन मानव, होमोसेपियंस मानव, ये आठ जो है आदिमानव के प्रकार होते हैं। सबसे पहले है जावा मानव, यानी जावा मानव पृथ्वी पर कब पाया जाता था? लगभग सात से दस लाख वर्ष पहले पृथ्वी पर आदिमानव पाया जाता था, जावा मानव पाया जाता था। इसकी खोज और खोजकर्ता देखते हैं कि खोज किसने कब हुई थी। खोज इसकी अठारह सौ इक्यानवे से अठारह सौ तिरानवे के बीच में इसकी खोज हुई है और जो इसके खोजकर्ता थे वो थे एक डच सैनिक डॉक्टर यूजन दुओ एस। ठीक है, किस स्थान पर हुई है खोज इसकी? जावा द्वीप के एक ट्रिनिल नामक स्थान पर हुई है, जो जावा द्वीप जो है वो इंडोनेशिया में है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है कि जावा द्वीप में एक नदी की रेत में इसकी खोपड़ी का ऊपरी भाग और जांघ की हड्डी मिली है। अध्ययन के बाद ये पता चला कि ये हड्डियां एक ऐसे होमोनिडस की हैं जो सीधा होकर चल सकता था, इसलिए इसे पिथिकांथ्रोपस एरेक्टस नामक मानव कहा गया। समय किस समय पर मिली है ये, क्या क्या समय किस समय का मानव है ये? लगभग सात से दस लाख वर्ष पहले, जो भी हमने डिस्कस किया है। इसकी लंबाई थी एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। ठीक है, इसकी हड्डियों का जब निरीक्षण किया गया तो उसकी हड्डियों के निरीक्षण के बाद पता चला कि इस मानव की लंबाई जो है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर थी। उसका मस्तिष्क जो था वो आधुनिक मानव से छोटा था, किंतु बंदर से बड़ा था। ठीक है, मस्तिष्क जो है आदिमानव से छोटा था लेकिन बंदर से बड़ा था और ये मानव इस प्रकार का दिखाई देता था। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है पिकिंग मानव कि पिकिंग मानव के बारे में जो इम्पोर्टेंट नोट्स है वो क्या है कि ये मानव लगभग पाँच से छः लाख वर्ष पुराना माना जाता है। इसकी खोज जो है उन्नीस ईस्वी में हुई है और स्थान यानी कि चीन के अंदर इसकी खोज हुई है और स्थान था उसका पिकिंग के निकट चाउ कोटिन नामक स्थान पर इस ये प्राणी, ये मानव जो है इसके कंकाल पाए गए हैं। और अस्थि पंजर, कितने अस्थि पंजर मिले हैं पिकिंग से? लगभग 40 अस्थि पंजर मिले हैं। आप डायग्राम में देख सकते हैं कि पिकिंग मानव किस प्रकार का दिखाई देता था। तो पिकिंग मानव का जो डायग्राम है वो ये है, इस तरह का पिकिंग मानव दिखाई देता था। किस समय का है पिकिंग मानव? लगभग पाँच से छः लाख वर्ष पहले पिकिंग मानव माना जाता है कि पृथ्वी पर निवास करता था। पिकिंग मानव की शक्ल जावा मानव से मिलती जुलती है। स्वरूप कैसा था? पिकिंग मानव का कद छोटा, उभरी भौहें, ढालू मस्तिष्क, मजबूत दांत और जबड़े तथा गर्दन मोटी थी। इस खुदाई में एक गुफा में कुछ जली हुई अस्थियां भी मिली हुई हैं, जिनके आधार पर विद्वान कहते हैं कि पिकिंग मानव आग का प्रयोग जानता था। खुदाई में प्राप्त पत्थर के औजार यह प्रमाणित करते हैं कि पिकिंग मानव पशुओं का शिकार करके अपने जीवन का निर्वाह करता था। पिकिंग मानव का जो अन्य नाम है वो है सिनांथ्रोपस। ठीक है, पिकिंग मानव को सिनांथ्रोपस के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है heidelberg Manav. heidelberg Manav जो है वो तीन लाख वर्ष पहले पृथ्वी पर रहता था। इसकी खोज 1970 में हुई है। जर्मनी स्थित हीडलबर्ग नामक स्थान पर ये मिला है, इसकी अस्थियाँ मिली हैं। और किस समय है? लगभग तीन लाख वर्ष पहले, जैसे कि अभी हमने चर्चा की है। यह मानव पहले के मानवों की तुलना में अधिक विकसित था। ठीक है, नेक्स्ट आ जाएगा, यह लंबा, हष्ट-पुष्ट, भारी जबड़ों वाला तथा अत्यधिक शक्तिशाली था, लेकिन यह मानव बोलना नहीं जानता था। उसके बाद आ जाता है पिल्ट डाउन मानव। पिल्ट डाउन मानव लगभग दो लाख वर्ष पहले ज़मीन पर रहता था। पृथ्वी पर इसकी अस्थियाँ मिली है, जिससे अनुमान लगाया गया है कि यह मानव लगभग दो लाख वर्ष पहले यहाँ पर रहता था। खोज और खोजकर्ता यानी कि 1920 में इसकी खोज हुई है, जो पुरा अंग्रेज पुरातत्वविद चार्ल्स डाउसन ने इसकी खोज की है। ये मानव इंग्लैंड स्थित पिल्ट डाउन नामक स्थान से इसकी खोज हुई है और लगभग दो लाख वर्ष पहले ये पृथ्वी पर रहता था। और यह आदिमानव पहले के आदिमानवों से अधिक विकसित तथा सभ्य था। यह औजारों का प्रयोग भी जानता था। इसे हम उषा मानव कह सकते हैं। नेक्स्ट है नियंड्रथल मानव। नियंड्रथल मानव जो है वो एक लाख वर्ष पहले पृथ्वी पर रहता था। इसकी खोज 1956 में हुई है और स्थान है जर्मनी। जर्मनी के नियंड्रथल घाटी व अन्य स्थानों पर ये, ये बहुत सारे कंकाल मिले हैं, जिनको देखने से अंदाज़ा लगाया जाता है कि ये मानव उस समय का है और एक लाख वर्ष पहले पृथ्वी पर रहता था। इसका स्वरूप कैसा था आप देख सकते हैं कि इसका स्वरूप यानी कि हड्डियाँ मोटी थी, इस मानव की हड्डियाँ मोटी, खोपड़ी पीछे से आगे की ओर ढालू, मस्तिष्क कम चपटा, भौहें बड़ी और आगे निकली हुई, जबड़े लटके हुए। तो आप इसका डायग्राम देख सकते हैं, इसकी पिक्चर, ये किस तरह का मानव था। ठीक है, यह बोलने में असमर्थ था। यह मानव गुफाओं में नग्न अवस्था में रहता था।
यह इसके शरीर पर घने बाल होते थे जो सर्दी में इसकी रक्षा करते थे। विशेष इस मानव के बारे में है कि यह मानव आग जलाना, शिकार करना, मानव झुंड में रहना, हथियार बनाना, मुर्दे को जमीन में गाड़ना वह उसकी समाधि बनाना जानता था। नेक्स्ट है रेडोशिया मानव। रेडोशिया मानव जो है, कहा जाता है कि रेडोशिया मानव लगभग अस्सी हज़ार वर्ष पूर्व ज़मीन पर रहता था। इसकी जो अस्थियाँ मिली है उन अस्थियों के ऊपर निरीक्षण करने के बाद ये कहा गया है कि ये मानव लगभग अस्सी हज़ार वर्ष पहले पृथ्वी पर रहता था। खोज इसकी 1921 में हुई है और स्थान है अफ्रीका में रेडोशिया स्थित ब्रोकन हिल नामक स्थान पर हड्डियों के अवशेष मिले हैं। समय लगभग अस्सी हज़ार वर्ष पहले, जैसे कि अभी हमने चर्चा की है, यह आदिमानव नियंडरथल मानव और आधुनिक मानव के बीच का मानव था। ठीक है, यह तनकर खड़ा हो सकता था, वह पशुओं से अपनी रक्षा कर सकता था। यह गुफाओं में रहता, जंगली पशुओं का शिकार करता था, लेकिन इसे कृषि, पशुपालन, बर्तन बनाना और मकान बनाना आदि का ज्ञान नहीं था। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है क्रोमेग्नॉन मानव। क्रोमेग्नॉन मानव जो है वो पैंतीस हजार वर्ष पहले ज़मीन पर रहता था। स्थान यानी कि कहाँ से इसकी अस्थियाँ मिली हैं, ये फ्रांस स्थित क्रोमेग्नॉन नामक स्थान पर इसके अवशेष मिले हैं। किस समय पर रहता था ये मानव? पैंतीस हजार वर्ष पहले पृथ्वी पर रहता था। स्वरूप कैसा है इसका? शक्ल जो है इसकी आधुनिक मानव के अनुरूप है। लंबाई छः से सात फीट होती है। मस्तिष्क जो है चौड़ा है, नाक पतली है और थोड़ी ऊंची है। तो चलिए इसकी फोटो देख लेते हैं कि कैसा था ये मानव। तो आप फोटो में देख सकते हैं डायग्राम में इसको, ये बिल्कुल आज के मानव के समान दिखाई दे रहा है। बिल्कुल जैसा आज का मानव होता है ये सेम उसी के समान दिखाई देता था। यानी कि ये पहले के मानवों की तुलना में अधिक स्वस्थ, हष्टपुष्ट और सुंदर था। यह आदिमानव बोलना भी जानता था, यह सुंदर औजार बनाता था, वह गुफाओं में कलाकृति भी करता था। ठीक है, तो इसके बारे में इम्पोर्टेंट फैक्टर्स ये हैं। देन उसके बाद आ जाता है होमोसेपियंस मानव। होमोसेपियंस मानव वो लगभग तीस से चालीस हजार वर्ष पहले ज़मीन पर रहता था। स्थान कहाँ से इसकी अस्थियाँ मिली हैं? मध्य एशिया के अनेक हिस्सों में इसकी अस्थियाँ मिली हैं। इसके बारे में नोट्स है कि यह मानव यानी मध्य एशिया के भागों में लगभग तीस से चालीस हजार वर्ष पहले दो विभिन्न जातियाँ रहती थी, जो बाद में एक बाद में एक पूर्व और दूसरी दक्षिण में फैल गई, यानी कि एक पूर्व दिशा में चली गई और दूसरी दक्षिण दिशा में चली गई। अवशेषों के आधार पर विद्वानों ने निष्कर्ष निकाला कि दक्षिण एशिया में फैलने वाली जाति काले रंग की थी। यानी कि जब इसके अवशेष मिले तो उससे जो विद्वान थे उन्होंने यही अंदाज़ा लगाया कि जो दक्षिण एशिया में फैलने वाली जाति है थी वो काले रंग की थी। इस विद्वानों इसे विद्वानों ने होमोसेपियंस की संज्ञा दी और इसका मूल स्थान पामीर का पठार और उत्तरी हिमालयी भाग को माना है।
पूर्व एश पूर्व दिशा में फैलने वाली आदिम जाति को ग्रिमलांडी मानव की संज्ञा दी गई है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये आदि मानव के आठ प्रकार की जो वीडियो थी, जो नोट थे, वो कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें आज हमने डिस्कस किया है, आज हमने पढ़ा है जावा मानव, पिकिंग मानव, heidelberg Manav, पिल्टडाउन मानव, निएंडरथल मानव, रेडोशिया मानव, क्रोमेग्नोन मानव, होमोसेपियंस मानव के छोटे छोटे विभिन्न प्रकार के नोट्स के बारे में। यदि आपको मेरे द्वारा दी हुई वीडियो, मेरे द्वारा दी जा रही जानकारी अच्छी लग रही है तो आप मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दिया करें। और यदि आपको किसी भी टॉपिक के ऊपर अलग से वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट भी कर देना। इसके अलावा जो इससे पहले मैंने वीडियो बनाई थी पृथ्वी पर मानव की उत्पत्ति और विकास से संबंधित, वो वीडियो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आपको वो भी वीडियो देखनी है तो लिंक पर जाकर वो वीडियो ज़रूर देख लें। धन्यवाद।